Everyone, good morning, welcome back to my YouTube channel Radhika vlogs 5। कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो सबसे पहले आप सभी को श्याम बाबा के जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Aaj mere Baba का बर्थडे है। वैसे तो मैं उठकर हमेशा अपने बाबा के दर्शन करती हूँ, लेकिन आज मैंने उठने के बाद बाबा से दर्शन किए, बाबा को बर्थडे विश किया और सबसे पहले बाबा के साथ एक रील्स बनाई। तो भाई अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। तो यहाँ पर बाबा के साथ वीडियो बनाने के बाद मैंने बच्चों का लंच वगैरह बनाया और बच्चे जा चुके थे स्कूल। उसके बाद मैं नहाने गई। नहाकर आने के बाद मैंने की मंदिर की थोड़ी साफ सफाई, क्योंकि आज Dev uthani ekadashi भी है, Tulsi Vivah भी है। माता के सारे ही वस्त्र चेंज किए, आसन वगैरह सब बदल दिया मैंने। और उसके बाद मैंने और मेरे पतिदेव ने दोनों ने मिलकर की पूजा। यहाँ पर बाहर की साइड मैं पूजा करने अकेली आई हूँ, बट अंदर मैंने और मेरे पतिदेव ने दोनों ने मिलकर पूजा की। उसके बाद मैं गई मार्केट। मार्केट से मैं लेकर आई माता के श्रृंगार का सामान। Tulsi Vivah है ना, तो मुझे सारा ही जो सुहाग का सामान होता है सारा ही लेकर आना था। यहाँ पर मैंने एक पूजा की थाली तैयार की और उसके बाद तुलसी माता की पूजा पूरी विधि विधान से की, जितना मुझसे होता है। देखिए गाइस, इतनी एक्सपर्ट तो मैं हूँ नहीं पूजा करने में, बट जितना मुझसे हो सकता है मैं अपने आप से पूरी कोशिश करती हूँ। और मैंने माता की आरती की, सारा ही सुहाग का जो सामान है माता को अर्पित किया, श्रृंगार का सामान वगैरह उड़ाने के बाद फिर आती है आज Dev uthani ekadashi है ना, तो देवों की पूजा करनी है भाई। यहाँ पर बनाई हमने नारायण भगवान की प्रतिमा और उसके बाद यहाँ पर जितने भी फैमिली में मेंबर थे सभी के पैर बनाए। हमारे यहाँ पर ऐसी ही पूजा होती है। प्रसाद के लिए आज मैं बना रही हूँ हलवा, जो सूजी का हलवा होता है वो बना रही हूँ। तो देखिए गाइस, यहाँ पर सूजी भून रही हूँ। भूनने के बाद यहाँ पर हमारी सूजी बहुत अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। इधर कुछ ड्राई फ्रूट्स वगैरह कट करने के बाद पानी में बहुत अच्छे से उबाल आ गया था और उसके बाद बनाया बहुत ही अच्छा सा यमी सा सूजी का हलवा, जो है सभी की फेवरेट। मतलब प्रसाद ऐसा बनाओ भगवान जी के साथ साथ जो फैमिली के सभी मेंबर सभी को बहुत अच्छे से खा ले। तो यहाँ पर पानी में बहुत अच्छे से उबाल आ चुका था, बॉईल हो चुका था। सूजी को डाला और फटाफट से बन गया हमारा सूजी का हलवा। सूजी का हलवा मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा है, मम्मी से। मम्मी बहुत अच्छा सूजी का हलवा बनाती है, तो अब ये ड्यूटी मेरी आ गई है, अब मैं बनाने लग गई हूँ। तो यहाँ पर हमारा सूजी का हलवा बिल्कुल तैयार है। तो चलिए गाइस, अब उठाते हैं अपने देव को। यहाँ पर मैं, मम्मी और बच्चे सब बैठ चुके हैं। हम लोगों ने बहुत अच्छे से आरती की और देव उठाए अपने बहुत अच्छे से, और जो मतलब विधि विधान से अपने घर की सारी ही पूजा की, देव उठाए हैं। तो गाइस यहाँ पर बस देव उठने के बाद अभी हम लोग जाएंगे मंदिर, क्योंकि मंदिर में भी Tulsi Vivah है, तो बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है मंदिर में। तो बस मंदिर में पूजा वगैरह करने, मंदिर के लिए जो सामान है वो मैंने अलग से रखा हुआ है, वो भी मैं लेकर आई थी। तो बस यहाँ पर हमारे देव उठ चुके हैं, भोग वगैरह हम लोगों ने लगाया और उसके बाद यहाँ पर सभी लोगों ने, इन लोगों ने प्रसाद खाया। मेरा तो व्रत था आज एकादशी का, मैं तो व्रत रखती हूँ, तो मैंने तो सूजी का हलवा नहीं बनाया क्योंकि मेरा व्रत का खाना अलग ही बनेगा। तो बस हम लोगों ने बारी बारी से सभी ने मिलकर पहले आरती की और उसके बाद अपने देव उठाए।
उतने इस घर जन्मे।
पूत। जितनी इस घर सींक सलाई, उतने इस घर बहुएँ आए। जितनी इस घर ईंट और रोड़े, उतने इस घर हाथी घोड़े। गन्ने का भोग लगा।
तो देखिए गाइस, यहाँ पर बहुत विधि विधान से हम लोगों ने पूजा की, अपने देवी देवता को सभी को हम लोगों ने प्रणाम किया, भोग लगाया और उसके बाद हम चलते हैं मंदिर। यहाँ पर मंदिर में बांटने के लिए मैंने थोड़ा सा प्रसाद ले लिया है और उसके बाद पूजा की थाली बिल्कुल तैयार कर लिया। जो आप बातें देख रही है तीन सौ पैंसठ बत्तियाँ, ये जो कार्तिक का महीना चल रहा है इसमें लास्ट के जो पाँच दिन होते हैं ये सभी वार की बत्तियाँ जलती है। तो मतलब कार्तिक के महीने में मंदिर में कथा सुनाई जाती है, बट कहते हैं जो लास्ट के पाँच दिन होते हैं वो ज़रूर जाना चाहिए और कथा सुननी चाहिए और ये तीन सौ पैंसठ बत्तियाँ ज़रूर जलानी चाहिए। तो गाइस अभी हम लोग मंदिर में सारा प्रसाद वगैरह लेकर पहुँचे। यहाँ पर पंडित जी करा रहे थे Tulsi Vivah, तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से पूजा की। जो हमसे कन्यादान बना वो हम लोगों ने दिया पंडित जी को और पंडित जी का आशीर्वाद लेकर तीन सौ पैंसठ बत्तियाँ हम लोगों ने जलाई। तो गाइस यहाँ पर बहुत अच्छा लगा मंदिर में आकर। अभी तो कुछ भीड़ नहीं है, बट दिन में जब मेरे हस्बैंड जी ऑफिस से आए थे शाम के टाइम, यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ लग रही थी। इस कन्यादान करने के बाद हम लोगों ने तीन सौ पैंसठ बत्तियाँ जलाई, पांच परिक्रमा की, पीपल पथवारी की। उसके बाद हम लोग घर पर आ गए। अभी मुझे प्रसाद भी बनाना है, अपना व्रत भी खोलना है, बाबा को भोग लगाना है। तो चलिए इस ब्लॉग का एंड मैं यहीं पे करूँगी। I hope आपको ब्लॉग अच्छा लगा। अच्छा लगा तो ब्लॉग को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।